तो भाई हम आ गए हमारे सेट अप के ऊपर सेट अपने एक्चलिए हमारे वेन्यू के ऊपर आगा जा पर मारा सेट अप लग रहा है तो आपको एक एक करके सारी चीज़े दिखाते जाओंगो ट्रॉस होगे रहा क्या लग रही है तो वीडियो में आखरे तक बने रहिए गा तो भाई यह ट्रस का काम हो रहा है जैसे कि आप देख सकते हैं 10-10 फीट के जो बीम्स होते हैं उनको पर एक दूसरे सो जोनना पड़ता है ऐसा करके हम पूरा 50 फीट का ट्रस बना रहे हैं तो पहले हम सारे बीम्स को एक दूसरे से कनेक कर देंगे 50 फीट का जब बीम आउंट करके हमारे पिलर को कर देंगे तो दोस्तो दूसरे की देख सकते हैं यह होते होते जिसके ज़री हम पूरा बीम है 50 Cup का ओपर जाएगा और यह जैसे दोनों साइड से लग जाय slip पर जाएगा रहे हमारे जो पिलर से हम उनको खड़ा करेंगे तो बस हम चेक कर रहे ह एक बार लेवल मिला के stage का फिर अब pillars के बारी है तो दोस्तों दो बंदे अच्छे से इसको push करते हैं pillar को और उदर पीछे से दो बंदे इनको rope के जिरे या बैल ले सकते हैं बैल जादा मजबूत भी होता है इसलिए दो बंदे मिलके उसको pull भी करते हैं ताकि आगे वाले दो बंदों पर ज्यादा force ना है तो एक side का खड़ा हो चुका है हमारे pillar ही second side का भी हमारे pillar खड़ा हो रहा है इसके बाद हमारा सामन लगाना चाली करेंगी जो भी power light sharpies औगे रहा है sound के liner औगे रहा है साइट जमा दिये हमारा console अभी ready हो रहा है तो अब इने देख सकता हमारे ट्रस के उपर पूरी lights लगा दिये हमारी sharpies आप जैसे देख सकते हैं यह शर्पी यूज़ कर रहे हैं 24 LED पार है 8 वाम पार है यह से पसामान हमें आप लगा रहे है वाइडिंग कंप्लीट हो रही है लाइट की वाइडिंग कंप्लीट होने के बाद फिर हम साउंड का भी काम लगाएंगे स्टेज की साइड सागर हम देखे हैं हमारे ट्रस का lights कैसे दिखते हैं तो दोस्तों देख सकते हैं हमारे lights कुछ ऐसे दिखते हैं ट्रस के बाद बार यह आती हमारी console की तो हमारा console almost ready हो गया यहाँ पर हमने हमारे Amplifiers, Power Distributors, Driver X वगेरा जो भी चाहिए होती है इस सब हमने लगा दिया जैसे कि देख सकते हैं हमारे ट्रस अब यह almost complete हो रहा है हमारी बार ही है साउंड की लाइनरे लगाने की और जो भी cabling बाकी वह सब चीज़ा बाकी है अभी तो हमारी VRX लाइनरे लगाने के लिए सबसे पहले हमने नीचे एक कपड़ा या गद्दा टाइप बिछा दिया ताकि इस पर कुछ scratches वगेराना है तो हम एक एक करके पहले रखते जाएंगे और उसको फिर माउंट करते जाएंगे जिसे कि देख सकते हैं हमने दो रग दी ह फिर तीसरी के बार जैती इसको माउंट करेंगे फिर चौफी को माउंट करके उपर इसकी फ्रेम लगा के हम इसको कंप्लिट कर देगे तो अब दूसरी साइट की लाइनरी का बी काम चालो हो चुका देख सकते हैं एक बॉक्स रख दिया हे और दोस्तों हमारे साथ में केंबल हो चुकी है तब बारी आतीर केवलिंग वगिरा कि और हमारा साउंड का जो भी दुसरा स्टफ बागी है वह हम यहां पर जावाकर हम कंप्लेट कर देंगी तो यह हमारी दोनों सट के लाइनर इस कंप्लीट हो गई तो अल्मोस्स रेडि हो गया है थोड़ी वाइडिंग वगिरा बाकी है वह भी हम जल्दी सा निप्टा लूँगा फिर आपको शाम को टेस्टिंग मतलब पूरा इवेंट होगा आपको वह भी दिखाऊंगा मैं होप करता हूं आपको वीडियो कर लेता हूं उसके बाद आपको टेस्टिंग वागिरा भी हम दिखा देंगे तो वीडियो में बने रही है आपको एक बार में सेट अप की डीटेल्स दे देता हूं जैसे कि देख सकते हैं हमने सब्स लगा रहे हैं लाइनरी में हमारे डेवल की वीरेक्स लाइनरी है शार कॉरा लगा हुए जिसमें पावर डिस्रिब्यूटर डिमर ड्राइवर एक वगेरा कंसोल अगयरा सारी चीज़े लगी हुए क्राउन के एंप्लिफायर एक पी 3 है जिसके देख सकते सब लगा हुआ है और दोस्तों अगर हम टॉप्स और मॉनिटर की बात करें तो उसमें ह और दूहा मशिन भिलावा दी हमने पस अब हम चेक करने वाले तब जोली आपको दिखने वाली है टेस्टिंग कर्को दिखने ओ से कर्को दोहां हम हम तोय जा है झारा